अब फ्रेंड्स, I am Champion महिपाद आज हम HTML में सीखने जा रहे हैं कि हम अपना पहला HTML का पेज जिस तरहें बना सकते हैं तो आएünüz देखते हैं , हम किस तरहें से अपना पहला पेज बना सकते हैं सब से पहले हमें लिखना है HTML greater than or less than के symbols के बीच में इसे कहते हैं tag इसके बारे में हम जान चुके हैं HTML लिखने के बाद हम कुछ space छोड़ते हैं इस space छोड़ने का मतलब क्या है यह है white space यह हम इसलिए छोड़ते हैं ताकि जो हमारी coding है हमारा जो program है अगर हम उसे बाद में देखना चाहें तो हम उसे अच्छे से देख पाएं अगर हमें किसी particular section पे reach करना है तो section के उपर हम very easily reach कर सकें हमें यह पता लग सकी कि कौन सा tag कौन से tag के अंदर हमने write किया हुआ है second thing हम head लिखेंगे in the same way less than or greater than symbols के बीच में यह भी क्योंकि एक tag है एक और चीज नोट करने वाली है कि head html यह हम small में भी लिख सकते हैं और capital में भी लिख सकते हैं because html case in sensitive language है head के बाद अंदर उसके आता है title title tag शुरू किया हमने उसके अपना title लिखा then title को end कर दिया end tag जो होता है उसके अंदर एक special symbol आ जाता है बाकी सब से में रहता है slash slash अगर जब हम title end कर चुके हैं तो हमारा head part भी end हो जाएगा इसके अंदर और भी चीज़े आ सकती हैं लेकिन हम सिरफ है भी title ही दे रही है then we will start our body body tag लिखेंगे और उसके बाद हमें जो भी हमारी web page में show करना है हम वो लिखेंगे मैं यहां पर लिख रहा हूं this is my message to the world उसके बाद हम body tag को end करेंगे then we will end the HTML tag यहां पर हमारी first program के लिए first page के लिए coding खतम होती होगा तो यहां पर एक चीज़ और notice करने वाली है वो है यह देखिए सबसे बहले मैंने यहां पर HTML tag शुरू किया इसके अंदर head शुरू किया लेकिन जो मैंने head खतम कर दिया उसके बाद ही मैं HTML को बंद कर सकता हूं means कि एक tag जो किसी दूसरे tag के अंदर शुरू होगा वो उससे पहले ही खतम होगा जैसे यहां पर head हुआ तो वो HTML बंद होने से पहले ही बंद हो जाएगा बोड़ी को हमने शुरू किया वो भी पहले ही बंद होगी यहां पर head हमने शुरू किया उसके अंदर हमने title दिया तो title भी head बंद होने से पहले बंद होगा कि कोई भी दो tag की बोड़ी आपस में coincide नहीं करेगी अब हमने code लिए और जा करें हमें करना है save मैं इसे पहले ही save कर चुका हूं आपको क्या करना है save पे क्लिक करेंगे इस तरह का dialogue box आएगा save as type को यहां पर आप करेंगे all files and then यहां पर आप name देंगे end के अंदर आप dot html लिखेंगे उसके बाद save पे क्लिक करेंगे file save हो जाएगे उसके बाद जिस directory में जिस जगह पर आपने save की है वहां पर जाएंगे और उसके ओपर double click करेंगे तो आपको यह show हो जाएगा यह है आपका first html page आपने पहली अपनी website जो आप बनाना चाहरे हैं उसकी शुरुआत कर चुए हैं thank you very much